दोस्तों, हिंदी की बिनती चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं इंटरव्यू से जुड़े सवालों को लेके। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कल से UPHESC के इंटरव्यू जो है शुरू होने वाले हैं। तो ऐसे में हिंदी विषय से या अन्य विषयों से मैं यहाँ पे कुछ जनरल क्वेश्चन लेके आई हूँ जो आपके सभी विषयों के लिए महत्वपूर्ण है कि इंटरव्यू में किस तरह के प्रश्न जो है वो पूछे जाते हैं। तो चाहे वो हिंदी विषय से जुड़े हुए अभ्यर्थी हो, चाहे वो अन्य विषय से जुड़े हुए अभ्यर्थी हो, सभी के लिए ये प्रश्न जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है कि इंटरव्यू में आखिर किस तरह के प्रश्न जो है वो पूछे जाते हैं। तो आप सभी जो है वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि सारे ही प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। इसके अलावा जिन जिन अभ्यर्थियों के इंटरव्यू कल से शुरू हो जाएंगे वो अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करिएगा कमेंट के माध्यम से या टेलीग्राम के माध्यम से क्वेश्चनों को ज़रूर शेयर करिएगा। इतनी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप सभी जो भी आपका इंटरव्यू हो उसमें जो भी प्रश्न पूछा जाए आप सभी जो है कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा, या फिर मुझे पर्सनली भी टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हैं इस चीज़ के लिए कि आपसे किस तरीके के प्रश्न पूछे गए थे। तो चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं कि असिस्टेंट प्रोफेसर के इंटरव्यू के लिए जो है किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो ये सारे ही प्रश्न आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और जो भी विद्यार्थी चाहे वो किसी भी असिस्टेंट प्रोफेसर के इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा। सारे ही प्रश्नों का संकलन बहुत ही महत्वपूर्ण मतलब प्रश्नों का यहाँ पे संकलन जो है मैंने किया है आप सभी के लिए, तो ज़रूर देखिएगा। तो चलिए सबसे पहला प्रश्न जो आता है वो है कि आप असिस्टेंट प्रोफेसर यानी कि कॉलेज प्रवक्ता क्यों बनना चाहते हैं। तो जब भी आप किसी असिस्टेंट प्रोफेसर के इंटरव्यू के लिए जाएंगे तो आपसे सबसे पहला जो प्रश्न बनता है वो यही बनता है कि आप क्यों बनना चाहते हैं, आप इस लाइन में क्यों आना चाहते हैं या आपको ये चीज़ क्यों पसंद है। तो यहाँ मैंने आप सभी को उत्तर नहीं दिया है, बाकी जो है क्योंकि सबका ओपिनियन अलग-अलग हो सकता है इस क्षेत्र में आने का, किसी को किसी रीज़न से पसंद होगा तो किसी को किसी कारण से ये लाइन जो है वो पसंद होगी। बाकी एक अच्छा उत्तर अगर बात करें तो ये हो सकता है कि मुझे शिक्षा के क्षेत्र में हमेशा से रुचि रही है, मैं जिज्ञासु प्रवृत्ति की रही हूँ, मुझे कुछ भी जानने की इच्छा बहुत अधिक होती है, उनको समझने की, और जो है मुझमें बहुत अच्छी मतलब मैं किसी भी चीज़ को समझना चाहती हूँ, कुछ सीखना चाहती हूँ, तो उसके लिए शिक्षा एक ऐसा क्षेत्र है जिसमें व्यक्ति आजीवन कुछ न कुछ सीखता रहता है। तो इसी के लिए जो है मैंने इस क्षेत्र में आना चाहा।
तो यहाँ ये हो सकता है समाज को भी जो है एक अच्छा प्रारूप में दे सकती हूँ शिक्षा के माध्यम से उन लोगों को। अब बात यहाँ आ जाती है, एक और प्रश्न मैं यहाँ जो है दिमाग में आ गया तो मैं आप सबके समक्ष रख देती हूँ कि इसके लिए अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं तो आप स्कूल में भी तो जा सकते हैं, कॉलेज में क्यों आए? ये भी प्रश्न बनता है ना कि आप यहाँ क्यों आए हैं, आप तो स्कूल में भी कर सकते थे क्योंकि आपको शिक्षा में रुचि है तो कहीं भी पढ़ा सकते हैं। तो देखिए कॉलेज में जाने का मतलब ये है कि कॉलेज में जो है युवा वर्ग है वहाँ पे, तो आगे अगर बात करें जो जनरेशन हमारी या हमारे देश की तरक्की है वो युवाओं के ही जो उनको अगर उचित शिक्षा उचित दिशा मिले तभी आप जो है सही दिशा में मतलब हमारा देश जाएगा, हमारा देश प्रगति करेगा। तो युवाएँ जो है वो देश का भविष्य है, तो उनको शिक्षित करना और उनकी राय जानना, उनके विषय में जानना, उनको सही मार्ग पे लाना, यही मेरा उद्देश्य है, इसलिए मैं इस प्रोफेशन में आना चाहती हूँ। देखिए ये मेरा ओपिनियन था, मैंने अपने हिसाब से यहाँ उत्तर दिया है। हो सकता है यहाँ आप एक से एक अभ्यर्थी हैं, महारथी हैं अपने विषय के, तो और अच्छे से इसका उत्तर दे सकती हैं। अगला प्रश्न आता है, आपने शिक्षक शिक्षा को ही अपना करियर क्यों चुना? तो देखिए आप तो कोई भी करियर चुन सकते थे, तो आपने शिक्षा को ही क्यों चुना? तो ये भी उसी से रिलेट हो जाता है कि मुझे शिक्षा में पढ़ाना बहुत अच्छा लगता था, तो इसलिए मैं इस क्षेत्र में आई हूँ। यहाँ मुझे हमेशा कुछ ना कुछ सीखने का मौका मिलता है, नई नई चीज़ों को जानने का मौका, उनको पढ़ने का मौका मिलता है, इसलिए मैंने इस क्षेत्र को चुना। मुझे यही जो हमेशा से अच्छा लगता था, पढ़ना पढ़ाना। तो इस टाइप से आप अपना इसका उत्तर और ज़्यादा दे सकते हैं अच्छे से। अब अगला प्रश्न जो आता है वो है कि आप तो, क्योंकि यहाँ जो काफ़ी सारे स्टूडेंट मुझे ऐसे मिले जो स्कूल में शिक्षक हैं और वो इस प्रोफेशन में आए हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हैं, तो यहाँ ये भी पूछ सकते हैं कि आप स्कूल में शिक्षक हैं, फिर आप असिस्टेंट प्रोफेसर क्यों बनना चाहते हैं, आप कॉलेज में क्यों आना चाहते हैं आने के लिए? तो ये भी प्रश्न आपके सामने आ सकता है। तो देखिए मैंने इन सब का आंसर जो है मिला जुला ही है, तो आप इनको देख लीजिएगा, क्योंकि स्कूल में हम जहाँ हैं छोटे बच्चों को पढ़ाते हैं, वहाँ जो युवा वर्ग है उनको पढ़ाने के लिए या हमारी खुद की और जानकारी बढ़ाने के लिए हम इस क्षेत्र में आना चाहते हैं। आप इसका आंसर देना, क्योंकि इन सब का एक ही आंसर हो सकता है लगभग। अब अगला प्रश्न हम अपना लेते हैं कि आप तो पहले से ही जॉब में हैं, फिर आप शिक्षा के क्षेत्र में या इस क्षेत्र में आने का आपका कारण क्या है? तो देखिए यहाँ ये प्रश्न ये भी है कि आप तो पहले से ही जॉब में हैं, यहाँ पे बहुत ऐसे होंगे जो किसी प्राइवेट कंपनी में जॉब करते होंगे, किसी कंपनी में जॉब करते होंगे या किसी स्कूल या किसी और जगह पे जॉब करते हैं, तो वहाँ छोड़कर आप शिक्षा के क्षेत्र में क्यों आना चाहते हैं?
यहाँ ये भी प्रश्न तो बनता है कि आप वहाँ पे पहले से कर ही रहे थे, अगर आपकी <coughs> पैसा कमाना है या कुछ भी है तो आप तो पहले से जॉब में हैं, ये तो नहीं है कि आपको कोई दिक्कत है, आप इस क्षेत्र में क्यों आना चाहते हैं? तो इसका भी वही होगा कि शिक्षण संबंधी जो आपकी रुचि है, इसी का कारण बना कि आप इस क्षेत्र में, तो आप एक तरह से ये भी दे सकते हैं कि मेरे पास फाइनेंशियल जो कंडीशन थी या मैं अब आत्मनिर्भर होना चाहती थी, इस कारण मैंने ये जॉब पकड़ ली, लेकिन मैं इससे संतुष्ट नहीं थी क्योंकि मेरा मेन जो है मुख्य जो मकसद है वो पढ़ाना है, मेरी इच्छा जो है वो पढ़ाने में है, इसके कारण मैं इस क्षेत्र में आना चाहती हूँ। अगला है कि अग, आप अगर वही जॉब करते तो एक अभ्यर्थी को आपकी सीट जो है वो मिल जाती, आपने तो एक की सीट छीन ली, तो आपको यहाँ असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए नहीं आना चाहिए था। तो देखिए ये जो है हमारे एक चैनल के ही हैं, उनसे ये प्रश्न जो है पूछा गया था, तो मैंने ये प्रश्न यहाँ पे रख लिया है क्योंकि देखिए ये प्रश्न तो किसी से भी पूछा जा सकता है। उनसे ये प्रश्न पूछा गया था, आ, मैं आपको चैनल का नाम ही बता देती हूँ, डॉक्टर ब्रजेश शुक्ला उनका चैनल है। तो वो जब इंटरव्यू के लिए गए थे तो उनसे ये प्रश्न पूछा गया कि आप तो पहले से ही जॉब कर रहे थे तो आप यहाँ क्यों आए, आपकी जो सीट थी वो आ, किसी और अभ्यर्थी को मिल जाती तो आपको यहाँ नहीं आना चाहिए था। तो उनका उत्तर भी मुझे बड़ा अच्छा लगा कि उन्होंने ये चीज़ कही कि मैंने किसी की सीट नहीं छीनी, मैं तो वहाँ अपनी सीट यानी कि वहाँ पे जो उनकी सीट थी जहाँ वो जॉब कर रहे थे वो तो वो सीट दे देंगे किसी को, उनकी जगह पे कोई नया आ जाएगा और वो यहाँ ज्वाइन कर लेंगे। तो देखिए इसी प्रकार से आपको जो है गंभीरतापूर्वक अपने उत्तर देने हैं, क्योंकि आप जहाँ इंटरव्यू देने जा रहे हैं, आप एक प्रोफेसर लेवल का इंटरव्यू देने जा रहे हैं, तो आपके उत्तर में भी उसी प्रकार की सटीकता होनी चाहिए। ये बात ज़रूर ध्यान में रखना है आपको। अगला प्रश्न जो बनता है वो है, आप जहाँ जॉब कर रहे थे या कर रहे हैं उससे संबंधित प्रश्न। तो अगर आप प्राइवेट में जॉब कर रहे हैं, यहाँ मैंने आपको बताया कि ये मैंने कॉमन इंटरव्यू क्वेश्चन लिए हैं, तो यहाँ कॉमन प्रश्न ही बनते हैं और हिंदी विषय को मैंने यहाँ नहीं लिया है, कॉमन प्रश्न लिया है जो किसी भी सब्जेक्ट वालों से पूछा जा सकता है। तो आप तो पहले से ही जॉब कर रहे थे या आप जहाँ जॉब कर रहे थे उससे संबंधित कि आप किस कक्षा में पढ़ा रहे थे या आप इस फील्ड में पढ़ा रहे थे, आ, काम कर रहे थे, यहाँ पे मोस्टली शिक्षक हैं, बाकी अगर कोई प्राइवेट में भी जॉब करता हो तो उससे भी संबंधित क्वेश्चन आ सकते हैं, या फिर उनके जो जॉब की प्रोफाइल है, उनकी फील्ड है, उनके क्षेत्र से संबंधित प्रश्न भी वो पूछ सकते हैं। तो इस तरह के प्रश्न जो है आपसे पूछा जा सकता है।
अगर आप जॉब नहीं कर रहे हैं तो आप क्या कर रहे हैं? तो और कुछ ऐसे भी अभ्यर्थी होंगे तो जो जॉब नहीं कर रहे होंगे, तो ऐसे में उनसे पूछा जाएगा कि आप जो है इस समय अभी क्या कर रहे हैं। तो कुछ अभ्यर्थी जो हैं या तो कुछ काम कर रहे हो, वो हाउस वाइफ्स होंगी तो वो घर में लगी होंगी, या कुछ भी रीज़न, आपका जो भी सटीक रीज़न हो। देखिए यहाँ मैं किसी पर्सनल किसी को एक कोई आंसर नहीं देना चाहती कि क्या आंसर होना चाहिए, लेकिन यहाँ मैं एक सटीक आंसर यही दूंगी कि सब अपना अपना उत्तर दीजिए, क्योंकि यहाँ तो सबका उत्तर अलग-अलग होगा कि अगर आप जॉब नहीं कर रहे हैं तो अभी आप क्या कर रहे हैं, तो ये सबका आंसर अलग-अलग होगा कि कोई कुछ कर रहा होगा, किसी और विषय की तैयारी कर रहा होगा, कोई कुछ और कर रहा होगा। तो यहाँ सबका उत्तर अलग-अलग होगा, आप अपने हिसाब से इसका उत्तर दीजिएगा। अब अगला प्रश्न जो आया है वो है कि आपके रिसर्च या थीसिस से संबंधित प्रश्न। तो अगर आप पीएचडी कर रहे हैं या कर लिया आपने, तो आपकी जो भी थीसिस रही है या आपने जो भी रिसर्च किया है तो उससे संबंधित प्रश्न तो आप ज़रूर तैयार कर लीजिए, वो कुछ भी पूछ सकते हैं उस पर आधारित। अगला है आपके जन्म स्थान, क्षेत्र, राज्य संबंधी प्रश्न। तो देखिए आप जिस भी जन, आपका जन्म स्थान कहीं पे भी हुआ हो, वो क्षेत्र कौन सा है, उस राज्य से संबंधित जो भी प्रश्न है वो भी आप ज़रूर देख लीजिएगा। वहाँ को कोई विशेष स्थल, जैसे मैंने पिछले वीडियो में आपसे बताया था कि आप जो है वहाँ की जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें हो, जैसे कि यहाँ किसी ने मुझे कमेंट किया था कि मैं राय बरेली क्षेत्र से हूँ, या कोई प्रयागराज से है, या कोई इलाहाबाद से, कोई कहीं से भी है, तो वो अपने जन्म स्थान में उनके क्या प्रसिद्ध है। तो अब राय बरेली में जो है वो क्या प्रसिद्ध है वो आप देख लीजिएगा। उसके बाद वहाँ का जो शिक्षा का स्तर है, जो यूपी का हो गया, यहाँ तो यूपी क्षेत्र का ही देख लेना आप, जो भी यूपी के क्षेत्र से बिलोंग करते हो, यूपी राज्य से, वो यूपी का शैक्षणिक स्तर क्या है वहाँ का वो देख लीजिएगा। शिक्षा का वहाँ पे क्या चल रहा है आजकल वो एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। और वहाँ की जो भी प्रसिद्ध स्थल है उनके बारे में जानकारी ज़रूर हासिल कर लीजिएगा कि वहाँ पे जो भी प्रसिद्ध स्थल है, ऐतिहासिक स्थान हो गया, कोई घूमने की जगह हो गई, कुछ खाने में प्रसिद्ध हो गया, कोई मेला हो गया, तो इनकी जानकारी आप ज़रूर रख लीजिएगा। और हिंदी विषय से, जैसा कि कल हिंदी का होना है, तो हिंदी विषय में जितने भी साहित्यकार हैं उस क्षेत्र से जहां आपका जन्म स्थान है, तो यूपी का अगर है, यूपी के मोस्टली मुझे कैंडिडेट यूपी के ही मिले हैं, तो यूपी में जो भी उत्तर प्रदेश के जो भी साहित्यकार हुए हैं उनके बारे में जानकारी ज़रूर रख लीजिएगा। अगला प्रश्न है कि अगर आपके जन्मदिन से रिलेटेड कोई स्पेशल चीज़ हुआ हो तो उससे संबंधित प्रश्न। अब जैसे कि यहाँ एक बात करते हैं कि आपका जन्म अगर होता है 26 जनवरी, तो अब 26 जनवरी को क्या हुआ था?
छब्बीस जनवरी को हमारा देश जो है वो में क्या मनाया जाता है? गणतंत्र दिवस। तो इस प्रकार की कोई भी स्पेशल चीज़ हुई हो, जैसे कि आज आठ मार्च है तो आज वुमेंस डे है, महिला दिवस है। तो ऐसा ही अगर कोई आपके जन्मदिन के दिन कोई स्पेशल चीज़ हुआ हो तो वह भी चीज़ आपसे पूछा जा सकता है। तो आप अपनी जानकारी इस विषय में ज़रूर ले लें। अब अगला जो प्रश्न बनता है वो है आपके पिताजी की जॉब और आपकी जॉब से संबंधित प्रश्न। तो यहाँ प्रश्न बन सकता है, मान लीजिए आपके पिताजी डॉक्टर हैं, किसी भी फील्ड में हो सकते, कुछ भी हो सकते हैं। यहाँ मैं आपको यही कहती हूँ कि अगर आपके पिताजी डॉक्टर हैं और आप जो है प्रोफेसर की जॉब के लिए आए हैं, तो आपसे पूछा जा सकता है कि आपने डॉक्टर वाला क्षेत्र क्यों नहीं चुना, आप प्रोफेसर क्यों बनना चाहते हैं? आप डॉक्टर भी तो बन सकते थे क्योंकि आपके पापा डॉक्टर हैं, तो आप उस फील्ड में भी तो जा सकते हैं। एक तो ये पूछा जा सकता है। दूसरी चीज़ ये पूछी जा सकती है कि मान लीजिए आपके पापा भी टीच, टीचर हैं या प्रोफेसर हैं और आप भी इसी लाइन में आए हैं, तो इसका क्या कारण है? तो अगर आपके पापा और आपकी जॉब सेम होगी तब भी, तो जॉब सेम होगी तब भी, अलग होगी तब भी, तो दोनों के विषय में आप जो है अपना उत्तर तैयार रखें कि जॉब अगर सेम है तब भी प्रश्न आता है, जॉब अगर अलग है तो भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि क्यों है। अगला प्रश्न है आपकी मजबूती और कमजोरी क्या है? तो आपकी स्ट्रेंथनेस और आपकी वीकनेस कौन-कौन सी है, तो इनको भी ज़रूर देख लीजिए कि आप में अच्छा क्या है, आप में बुराई क्या क्या है, आपकी कमजोरियाँ क्या क्या है। अब अगला जो प्रश्न है वो है कि शिक्षा के क्षेत्र में आप क्या बदलाव लाना चाहते हैं? तो अगर आपको मौका दिया जाए तो आप शिक्षा के क्षेत्र में क्या-क्या बदलाव लाना चाहेंगे? तो इस पे भी प्रश्न ज़रूर तैयार रखिएगा कि शिक्षा के क्षेत्र में अगर आप चाहते हैं कि कुछ भी बदलाव लाया जाए, और हमेशा जो भी इस प्रकार के आंसर दें तो आप हम हमेशा अपना उत्तर जो है पॉजिटिव में रखिएगा, नकारात्मक में कभी मत रखिएगा। और अगर रखा भी जाए तो चार जो है आपको पॉजिटिव विचार ही रखने हैं अपने, और एक बहुत हुआ तो नेगेटिव दे दीजिएगा, नहीं तो किसी भी चीज़ का अगर इस तरीके का जब आपका ओपिनियन माना जाए तो हमेशा आपका उत्तर जो है वो पॉजिटिव ही होना चाहिए, नेगेटिव में नहीं देना, ये ध्यान में रखिएगा।
अब अगला जो प्रश्न है वो है कि ऑनलाइन, जैसे कि ये तो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है क्योंकि आजकल जो है ऑनलाइन और ऑफलाइन क्लासेस अभी तक हुई थी, तो ऑनलाइन और ऑफलाइन क्लासेस आपका क्या ओपिनियन है, दोनों में से क्या बेहतर है? तो आपको क्या लगता है कि ऑनलाइन और ऑफलाइन क्लासेस जो चल रही थी उसमें आप किसे बेहतर मानती हैं? अब तो ऑफलाइन क्लासेस फिर से शुरू हो रही हैं तो और कुछ समय जो है ये दो साल जो है आपके ऑनलाइन क्लासेस हुए हैं, तो आपके विचार से आ, क्या चीज़ बेहतर थी या बेहतर है? तो आपका ओपिनियन इसमें मांग सकते हैं। इसके अलावा ये है कि इस संबंध में आप क्या चाहती हैं कि क्या अच्छा था, ऑनलाइन क्लासेस अच्छी थी या ऑफलाइन क्लासेस को आप अच्छा मानती हैं? तो दोनों में से आपका ओपिनियन क्या है? तो आप देख लीजिएगा इसका उत्तर। आपके पास यहाँ पे मैंने प्रश्न तैयार किए हैं कि जिस पर प्रश्न आपको पूछा जा सकता है, क्योंकि ये ऐसे प्रश्न हैं जो शिक्षा के क्षेत्र से संबंधित है और आजकल इन पे प्रश्न पूछा जा सकता है। अगला जो प्रश्न है वो है कि कोरोना का शिक्षा पर क्या प्रभाव पड़ा? तो जैसे कि कोरोना से हम पिछले दो सालों से देख रहे हैं कि कोरोना ने जो है हर इंसान की ज़िंदगी में बहुत ही बड़ा बदलाव ला दिया है, तो ऐसे में शिक्षा पर इसका क्या प्रभाव पड़ा? तो इसका भी आप जो है एक अच्छा आंसर तैयार कर ले कि अगर आपसे इसके ऊपर प्रश्न पूछा जाता है तो आप इसका ज़रूर जवाब दें। तो ये थे कुछ प्रश्न जो आपका मुझे लगा कि इस प्रकार के प्रश्न जो है आपसे पूछे जा सकते हैं इंटरव्यू में, तो वो सारे प्रश्न जो है मैंने आप सभी के समक्ष रख दिए हैं। फिर भी आपको कोई और प्रश्न पूछना हो, कुछ भी पूछना हो तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, ताकि आपके सारे उत्तरों को मैं जो कोशिश तो यही रहती है कि सबके उत्तर दिए जाएं और समय पे दिए जाएं, तो जो भी आपके प्रश्न हो कमेंट कर दीजिएगा, वीडियो के माध्यम से या कमेंट के माध्यम से उसका सॉल्यूशन कर दिया जाएगा। और मेरी वीडियोस अगर अच्छी लगती हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। तो दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।